आज के इस वीडियो में हम आपके लिए लाए हैं साइंस के 30 महत्वपूर्ण प्रश्न। तो 30 में से आपके कितने सही हुए हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। क्लास मेरी अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का ये पहला क्वेश्चन रहा, अणु शब्द किसने प्रतिपादित किया है? जॉन डाल्टन ने, डेमोक्रिटस ने, ई रदरफोर्ड ने या फिर जे जे थॉम्सन ने? तो जो अणु शब्द है यह किया गया है डेमोक्रिटस द्वारा किया गया है। यहाँ पे बी जो है ऑप्शन राइट हो जाएगा। आगे देखते हैं, जीवाश्म ईंधन जलने पर मुक्त कार्बन, नाइट्रोजन, एक मिनट, नाइट्रोजन और सल्फर के ऑक्साइड कहलाते हैं। अम्लीय ऑक्साइड, उभयधर्मी ऑक्साइड, मूल ऑक्साइड या फिर निष्क्रिय ऑक्साइड। तो देखिए जीवाश्म ईंधन जब जलता है कार्बन, नाइट्रोजन और सल्फर के जो ऑक्साइड मिलते हैं उनको क्या कहते हैं? अम्लीय ऑक्साइड बोलते हैं। विकल्प ए यहाँ पे राइट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा सदिश राशि नहीं है? संवेग, वेग, कोणीय वेग या फिर द्रव्यमान। सदिश राशि नहीं है पूछा है तो सदिश राशि क्या होती है? जिसका दिशा व परिमाण दोनों होता है वो सदिश राशि होती है, और जिसका दिशा और परिमाण नहीं होता है तो वो कौन सी हो जाती है? अदिश राशि। यहाँ पे पूछा जा रहा नहीं है तो देखिए संवेग जो है वो भी सद, वो सदिश राशि है, वेग भी है, कोणीय वेग भी है, द्रव्यमान जो है यहाँ पे वो सदिश राशि नहीं है, ये अदिश राशि है। तो विकल्प डी यहाँ पे राइट हो जाएगा। एसआई पद्धति में लेंस की शक्ति की इकाई क्या है? वाट, डायोप्टर, ऑप्टर या फिर मीटर। पूछा जा रहा है एसआई पद्धति में लेंस की शक्ति, लेंस की शक्ति या कह सकते हैं लेंस की क्षमता की इकाई क्या होती है? डायोप्टर होती है। यहाँ पे विकल्प बी राइट हो जाएगा। इसको कैसे डिनोट करते हैं? तो प्लस डी से डिनोट करते हैं। एंगस्ट्राम डैश को अभिव्यक्त अभिव्यक्त करने की इकाई है समय, द्रव्यमान, लंबाई या फिर बल। पूछा जा रहा है कि एंगस्ट्राम जो है वो किसका मात्रक है, किसकी इकाई है? तो किसकी है? लंबाई की है। एंगस्ट्राम को डिनोट कहाँ से करते हैं? ए ए डॉट से करते हैं। एक एंगस्ट्राम में पूछा जाए कितने मीटर होते हैं तो कितने होते हैं? दस की पावर माइनस दस मीटर होते हैं। एक एंगस्ट्राम में दस की पावर माइनस दस मीटर होते हैं। वह कौन सा बल है जिसके कारण पिंड धरती के केंद्र की ओर खिंचा चला जाता है? गुरुत्व बल है, द्रव्यमान है, संवेग है या फिर आवेगी बल है। तो कौन सा बल है जिसके कारण पिंड जो है वो धरती के केंद्र की ओर खिंचा चला जाता है? तो कौन सा है? गुरुत्वीय बल है। यहाँ पे विकल्प ए राइट हो जाएगा। इसी से कहीं पूछा जाता है जी, स्मॉल जी क्या होता है? तो स्मॉल जी क्या होता है? गुरुत्वीय त्वरण होता है। गुरुत्वीय त्वरण होता है। इसका मान पूछा जाता है कितना होता है तो 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ये इसका मान होता है स्मॉल जी का। स्मॉल जी को बोलते क्या है तो गुरुत्वीय त्वरण बोलते हैं। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस अम्ल की उपस्थिति हमारे पेट में होती है? सल्फ्यूरिक अम्ल की होती है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की होती है, नाइट्रिक अम्ल की होती है या फिर पिक्रिक अम्ल की होती है। तो कौन सा अम्ल हमारे पेट में उपस्थित होता है? तो कौन सा होता है? हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। यहाँ पे विकल्प बी राइट हो जाएगा। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का सूत्र क्या होता है? एच सी एल इसका रासायनिक सूत्र होता है। आगे बढ़ते हैं। भोजन का पाचन निम्न अंग से प्रारंभ होता है, मुंह से, यकृत से, पेट से या फिर आंत से। तो कहाँ से प्रारंभ हो जाता है? मुंह से प्रारंभ हो जाता है भोजन का पाचन। विकल्प यहाँ पे ए राइट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा मनुष्य के पाचक तंत्र का भाग है? प्रोस्टेट ग्रंथि, अग्नाशय, पीयूषिका या फिर प्लेटलेट्स। तो पाचक तंत्र का भाग क्या हो जाएगा यहाँ पे? अग्नाशय हो जाएगा। विकल्प बी राइट हो जाएगा। कहाँ से स्टार्ट होता है पाचन? तो मुख से, फिर कहाँ जाता है? ग्रसनी में, ग्रासनली में, उसके बाद आमाशय में आता है, फिर छोटी आंत में, बड़ी आंत में, मलाशय, गुदा में। ठीक है, तो यहाँ पे अग्नाशय जो है इसका पार्ट सही हो जाएगा। विकल्प बी यहाँ पे राइट हो जाएगा। किस पोषक तत्व का सर्वप्रथम मुंह में पाचन होता है? प्रोटीन में, कार्बोहाइड्रेट में, वसा में या फिर विटामिन का? सॉरी, किस पोषक तत्व का सर्वप्रथम मुंह में पाचन होता है? तो किसका होता है? कार्बोहाइड्रेट का होता है। यहाँ पे विकल्प जो दूसरा है ये सही हो जाएगा। अगर पूछा जाए कार्बोहाइड्रेट जो है मुंह में इसको कौन पाचन करता है, तो कौन करता है? लार में जो एंजाइम होता है टाइलिन, वो कार्बोहाइड्रेट का पाचन करता है। कौन सा एंजाइम होता है? टाइलिन। ये एंजाइम होता है हमारे मुंह में, लार में, ये कार्बोहाइड्रेट का पाचन करता है। मनुष्य को रोटी चबाने पर मीठा क्यों लगता है? कार्बोहाइड्रेट शक्कर में परिवर्तित हो जाता है, वसा शक्कर में बदल जाता है, प्रोटीन शक्कर में बदल जाता है या इनमें से कोई नहीं। तो रोटी जब चबाते हैं तो मीठा किस लिए लगता है? क्योंकि कार्बोहाइड्रेट जो है वो शक्कर में परिवर्तित हो जाता है। विकल्प ए यहाँ पे राइट हो जाएगा। जो रोटी जब हम अपने मुंह में लेते हैं तो उसमें क्या है? लार होती है। लार में कौन सा एंजाइम होता है? टाइलिन होता है, जो कि कार्बोहाइड्रेट का पाचन करता है, जो कि कार्बोहाइड्रेट को किसमें बदल देता है? माल्टोज में बदल देता है। माल्टोज शर्करा में परिवर्तित कर देता है, जिसकी वजह से हमें रोटी मीठी लगती है। माल्टोज शर्करा में कार्बोहाइड्रेट को परिवर्तित कर देता है, जिसकी वजह से हमें जो रोटी जब हम चबाते हैं तो हमें वो मीठी लगती है।
मानव शरीर में आहार मुख्यतः डैश में पचता है, उदर में, छोटी आंत में, बड़ी आंत में या फिर यकृत में। तो जो मुख्यतः ज़्यादा से ज़्यादा पचता है वो कहाँ पचता है? छोटी आंत में पचता है। यहाँ पे विकल्प बी सही हो जाएगा। पूछा जाता है पाचन तंत्र का सबसे बड़ा भाग या क्या है, तो कौन सा है? छोटी आंत है। इसकी लंबाई कितनी होती है? सेवन पॉइंट टू मीटर होती है। विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत क्या है? गुठलीदार फल हैं, खट्टे फल हैं, बकरदल है या इनमें से कोई भी नहीं। तो विटामिन सी सबसे ज़्यादा कहाँ पाया जाता है? खट्टे फलों में पाया जाता है। विकल्प बी यहाँ पे राइट हो जाएगा। विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होता है? रिकेट्स, बेरी बेरी, रतौंधी, स्कर्वी, कौन सा रोग हो जाता है विटामिन सी की कमी से? तो कौन सा हो जाता है? सॉरी, स्कर्वी हो जाता है। विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग हो जाता है। यहाँ पे विकल्प डी सही हो जाएगा। पूछा जाता है विटामिन ए की कमी से कौन सा होता है, तो रतौंधी हो जाता है। बी से तो बेरी बेरी, सी से तो स्कर्वी होता ही होता है, और डी से क्या होता है तो रिकेट्स रोग हो जाता है। विटामिन डी की कमी से रिकेट्स रोग हो जाता है। विटामिन ई की कमी से जनन शक्ति का कमजोर हो जाना, और विटामिन के की कमी से होता है रक्त में थक्का न जमना, ये विटामिन के की अनुपस्थित से होता है। मानव शरीर में स्थित रोडोप्सिन कहाँ पाया जाता है, जिसे विजुअल पर्पल भी कहा जाता है? बाल में पाया जाता है, हाथ में पाया जाता है, कील में या फिर नेत्र में पाया जाता है। तो जो रोडोप्सिन है ये क्या है? ये एक प्रकार का प्रोटीन है जो कहाँ पाया जाता है? हम मनुष्य की आँख में पाया जाता है, यानी ये नेत्र में, यहाँ विकल्प डी सही हो जाता है। इसे बहुत कम प्रकाश में देखने के लिए इसका यूज करते हैं। जैसे ये रोडोप्सिन जब आँख में होता है तो हमें बहुत ही कम प्रकाश में दिखाई देता है, ये बहुत ही कम प्रकाश में दिखाई देता है इसकी उपस्थिति से। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या सोलह देखते हैं। मनो मानव शरीर में सबसे प्रचुर मात्रा में पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? कार्बन 18 परसेंट, कैल्शियम 1.4 परसेंट है, नाइट्रोजन 3 परसेंट है, ऑक्सीजन 65 परसेंट। तो सबसे ज़्यादा मात्रा में क्या पाया जाता है मानव शरीर में? तो ऑक्सीजन पाया जाता है। विकल्प यहाँ पे डी राइट हो जाएगा। कितना पाया जाता है? 65 परसेंट पाया जाता है। सब सॉरी सत्रह देखते हैं। नाभिक में प्रोटॉनों की संख्या और न्यूट्रॉनों की संख्या के योग को क्या कहते हैं? परमाणु संख्या बोलते हैं, द्रव्यमान संख्या बोलते हैं, तुल्यांकी भार बोलते हैं या फिर अणुभार बोलते हैं। तो देखिए प्रोटॉनों की संख्या और न्यूट्रॉनों की संख्या के योग को पूछा जाए तो क्या होता है? द्रव्यमान संख्या होता है। विकल्प भी यहाँ पे राइट हो जाएगा। अगर यहाँ पे सिर्फ होता प्रोटॉनों की संख्या को क्या कहते हैं तो परमाणु संख्या हो जाता। ठीक है, यहाँ पे क्या हो जाएगा? विकल्प बी राइट हो जाएगा।
हाइड्रोजन परमाणु की न्यूट्रॉन संख्या क्या है? एक, दो, ज़ीरो या इनमें से कोई नहीं। तो हाइड्रोजन परमाणु में जो न्यूट्रॉन होते हैं वो क्या होते हैं? ज़ीरो होते हैं। यहाँ पे विकल्प सी राइट हो जाएगा। कैथोड किरणों में डैश होता है केवल आवेश, केवल द्रव्यमान, द्रव्यमान तथा आवेश दोनों, या ना तो द्रव्यमान और ना ही आवेश। तो क्या होता है? कैथोड किरणों में जो होता है द्रव्यमान तथा आवेश दोनों ही होते हैं। विकल्प यहाँ पे सी सही हो जाएगा। क्लास अच्छी लग रही हो तो लाइक कर दीजिएगा। प्रश्न संख्या बीस देखते हैं, निम्न में से कौन सा तत्व सर्वाधिक विद्युत ऋणात्मक है? फ्लोरीन, सोडियम, ऑक्सीजन या फिर क्लोरीन। तो यहाँ पे देखिए चारों विकल्प में कौन सा हो जाएगा? फ्लोरीन हो जाएगा, जो सबसे अधिक इसकी विद्युत ऋणात्मकता सबसे अधिक होती है। विकल्प यहाँ पे ए राइट हो जाएगा। जैव तंत्र में संख्या की दृष्टि से सर्वाधिक बहुतायत में कौन सा तत्व पाया जाता है? हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन या फिर कार्बन। तो कौन सा पाया जाता है? सभी को पता होगा, ऑक्सीजन पाया जाता है, O2। विकल्प बी सही हो जाएगा। खट्टे स्वाद के लिए कोशिकाएँ जीविया के किस भाग में होती हैं? पिछले भाग में, अगले भाग में, पार्श्व भाग में या फिर मध्य भाग में? तो कहाँ होती है? पार्श्व भाग में होती है। विकल्प यहाँ पे सी राइट हो जाएगा। देखिए सबसे पहले जो हम देखते हैं आगे से, तो सबसे पहले क्या होता है? मीठा, मीठे स्वाद के लिए कोशिकाएँ होती हैं, फिर नमकीन के लिए होती हैं, उसके बाद क्या होती हैं? तो खट्टे स्वाद के लिए होती हैं, और फिर देखा जाए तो किसके लिए होती है? कड़वे स्वाद के लिए होती है। तभी हम देखते हैं जब कड़वा होता है कोई चीज़ हमें तीखी या कड़वी लगती है तो हमें सबसे बाद में पता चलता है, और जैसे हम कोई मीठी रखते हैं मुंह में, जैसे रखते हैं वैसे हमें पता चल जाता है कि कैसी है, मीठी है। तो सबसे पहले हमें मीठा पता चलता है, फिर नमकीन, उसके बाद खट्टा, और सबसे लास्ट में पता चलता है कड़वा। ठीक है, तेईस देखते हैं, आहार नाल एक लंबी नली है जो डैश विस्तारित है। पूछा जा रहा है जो आहार नाल है वो कहाँ से कहाँ तक विस्तारित है? मुंह से अमाशय तक, छोटी आंत से गुदा तक, अमाशय से बड़ी आंत तक या फिर मुंह से गुदा तक। तो आहार नाल जो हमारे शरीर में कहाँ से कहाँ तक विस्तारित है? मुंह से गुदा तक, एनस तक। विकल्प डी यहाँ पे राइट हो जाएगा। सॉरी, ट्वेंटी फोर देखते हैं, मानव शरीर में पाचन तंत्र का सबसे लंबा हिस्सा कौन सा है? देखिए अभी मैंने बताया था यहाँ पे सबसे लंबा हिस्सा पूछा जा रहा है। अग्नाशयी वाहिनी, छोटी आंत, ग्रसिका, बड़ी आंत। तो क्या हो जाएगा? छोटी आंत। इसकी लंबाई कितनी होती है? सेवन पॉइंट टू मीटर होती है। बड़ी आंत से ये छोटी आंत बड़ी होती है। मछली एक प्रथम श्रेणी का प्रोटीन है क्योंकि उसमें होते हैं आवश्यक अमीनो एसिड, सभी आवश्यक वसीय अम्ल, अनावश्यक अमीनो अम्ल या फिर कोई भी अमीनो अम्ल नहीं। तो क्या हो जाता है? आवश्यक अमीनो अम्ल। विकल्प यहाँ पे ए राइट हो जाएगा। मछली में क्या पाया जाता है? तो आवश्यक अमीनो एसिड जो होते हैं वो मछली में पाए जाते हैं। निम्नलिखित में से कौन से पादप समूहों में परागण होता है? टेरिडोफाइटा में होता है, आवृत बीजी जैसे कह सकते हैं एंजियोस्पर्म में, थेलोफाइटा में, ब्रायोफाइटा में। तो किसमें होता है परागण पूछा जा रहा है, परागण किसमें होता है? तो एंजियोस्पर्म में होता है। विकल्प भी यहाँ पे सही हो जाएगा। ट्वेंटी एट देखते हैं, कोयला और पेट्रोलियम के दहन का परिणाम डैश के ऑक्साइड के रूप में होता है। किसके ऑक्साइड के रूप में होता है? नाइट्रोजन और फास्फोरस के, सल्फर और फास्फोरस के, नाइट्रोजन और सल्फर के, या फिर सल्फर और कैल्शियम के। तो किसके हो जाएगा? कोयला और पेट्रोलियम का दहन का परिणाम पूछा जा रहा है, तो किसका हो जाएगा? नाइट्रोजन और सल्फर का हो जाएगा। विकल्प सी यहाँ पे राइट हो जाएगा। ट्वेंटी नाइन देखते हैं, आवेश की एसआई इकाई क्या है? वोल्ट, वाट, जूल या फिर एम्पियर। देखिए यहाँ पे पूछा जा रहा है आवेश की एसआई इकाई, तो वोल्ट, वाट, जूल, एम्पियर, इनमें से सभी ऑप्शन जो है वो गलत टाइप हो गए हैं। यहाँ पे क्या होगा? आवेश का जो मात्रक होता है वो क्या होता है? कूलाम होता है, ये सही हो जाएगा। यहाँ पे गलत मिस्टेक हो गई है थोड़ा सा, तो यहाँ पे कूलाम जो है ये सही हो जाएगा। आवेश का मात्रक जो एसआई होता है वो कूलाम होता है। तीस देखते हैं प्रश्न संख्या, निम्न में से कौन सी एक सदिश राशि है? ऊर्जा, कार्य, विस्थापन या फिर गति। तो कौन सी हो जाएगी? विस्थापन सदिश राशि हो जाएगी। सदिश राशि क्या होती है? जिसमें दिशा व परिणाम, सॉरी परिमाण दोनों होते हैं, वो सदिश राशि हो जाती है। ऊर्जा, कार्य और गति यहाँ पे क्या अदिश राशि हैं। तो ये रहे आज के तीस प्रश्न। कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपके तीस में से कितने सही हुए हैं, और क्लास अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा। ठीक है, चलिए बाय बाय सभी को, नमस्ते।